Hello friends, welcome to my channel S H Fashion World. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किसी भी प्रोजेक्ट को बनाने के लिए आपको कितनी वूल चाहिए, चाहे वो ladies sweater हो, gent's sweater हो या कुछ भी आपने बनाना है, baby sweater, blanket, टोपी, उन सब के लिए मैं आपको बताऊंगी कि कितनी वूल आपको चाहिए। तो चलिए आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। एक बात और बता दूं मैं आपको इस वीडियो में कि अगर आपकी वूल पतली है जैसे कि बेबी वूल तो वो कम लगती है, और अगर आपकी वूल मोटी है जैसे कि आप एट या सिक्स नंबर की निटिंग नीडल से बुन रहे हो तो वो आपकी वूल थोड़ी ज़्यादा लगती है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ अप्रॉक्सीमेटली कितनी वूल हमारी किस प्रोजेक्ट के लिए लगेगी। अगर आप Ladies sweater बनाना चाहते हो तो आपकी वूल लगेगी सात सौ से सात सौ पचास ग्राम तक आपकी वूल लगेगी। वो अगर मोटा धागा है तो थोड़ा ज़्यादा लगेगा और अगर पतला धागा है तो थोड़ा कम लगेगा। इस तरह से बेबी Ladies sweater बनाने के लिए। और अगर आप gent's sweater बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपको ऊन चाहिए सात सौ ग्राम से लेके आठ सौ ग्राम तक, वो फुल sweater बनाने के लिए। और अगर आप हाफ sweater बनाना चाहते हो तो आपको वूल चाहिए साढ़े पाँच सौ से छः सौ ग्राम तक। और अगर आप बेबी सेट बनाना चाहते हो पूरा, जैसे उसमें आ, Cap, sweater, पजामा, बूटी और टोपी बनाना चाहते हो तो आपको वूल चाहिए साढ़े छः सौ से सात सौ ग्राम के आसपास। और अगर आप सिंगल sweater ही बनाना चाहते हो तो साढ़े तीन सौ ग्राम के आसपास आपको sweater चाहिए बेबी के लिए, आप अगर sweater बनाना चाहते हो। और अगर आप Baby blanket बनाना चाहते हो न्यूबॉर्न बेबी के लिए तो आपको वूल चाहिए छः सौ ग्राम के आसपास आपको वूल चाहिए। और अगर आप टोपी बनाना चाहते हो, जैसे बड़े आदमी की आप अगर टोपी बनाना चाहते हो बड़ों के लिए, तो आपको डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम के आसपास वूल चाहिए। और वही अगर आप Baby cap बनाना चाहते हो तो आपको सौ से डेढ़ सौ ग्राम तक के आसपास आपको वूल चाहिए। तो इस तरह से। और अगर आप socks बनाना चाहते हो बड़ों के लिए, जैसे कि पिक में आप देख रहे हो, इस तरह की socks अगर आप बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपको को वूल चाहिए डेढ़ सौ ग्राम से दो सौ ग्राम के आसपास आपको वूल चाहिए। और अगर आप बड़े को बनाना चाहते हो। और अगर आप scarf बनाना चाहते हो तो आपको वूल चाहिए डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम के आसपास आपको वूल चाहिए वो आपको scarf बनाने के लिए। और अगर आप बेबी बूटी बनाना चाहते हो तो आपको पचास से सौ ग्राम के आसपास वूल लेनी होगी बेबी बूटी बनाने के लिए। और अगर आप ग्लव्स बनाना चाहते हो अपने लिए बड़ों के लिए तो आपको डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी के आसपास आपको वूल चाहिए। तो इस तरह से आपको डिफरेंट प्रोजेक्ट के लिए इतनी ऊन लेनी होगी।
और अगर आप छोटे बच्चों को ग्लव्स बनाना चाहते हो तो सौ ग्राम के आसपास आपको वूल चाहिए। तो इस तरह से आपको वूल लेनी है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और डिज़ाइन और knitting के साथ।